रिसेंटली Amul ने ये कहा कि वो फ्रूट बेस्ड बेवरेज इंडस्ट्री के अंदर बड़े लेवल पे एंट्री लेंगे, जिसकी वजह से कई सारी जो दूसरी बड़ी बेवरेज कंपनीज है, चाहे पेप्सिको हो या डाबर, इन्होंने थोड़ा डर महसूस किया है क्योंकि Amul ऑलमोस्ट जिस इंडस्ट्री के अंदर घुसती है उसे डिसरप्ट करती है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि Amul कोई कंपनी है ही नहीं, जबकि जो बाकी कंपनीज के नाम मैंने लिए ये सारी private companies है। Amul एक कॉर्पोरेटिव है, इनका कोई सीईओ नहीं है, यहाँ पे कोई शेयर होल्डर्स डायरेक्टली नहीं होते, इनके डिसीजन प्रॉफिट बेस्ड भी नहीं होते। तो ये cooperative जो India के अंदर व्हाइट रेवोल्यूशन में सबसे बड़ी भूमिका निभाई थी, वो आज एक इतनी बड़ी एंटिटी कैसे बन गई जो हजारों करोड़ रुपए हर साल कमाती है और इतनी एफिशिएंटली भी रन होती है किसी भी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर के बिना, वही आज समझेंगे। अब देखो, ये पहले समझना जरूरी है कि Amul की जो स्टोरी है पूरी वो इस वीडियो के अंदर मैं कवर नहीं करूंगा। अगर आप यूट्यूब पे सर्च करते हो तो जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंस्पायरिंग स्टोरी है Amul की, वो आपको वीडियोस के थ्रू ओवरऑल यूट्यूब पे बहुत मिल जाएगी। मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश ये करूंगा कि एक प्राइवेट कंपनी और एक cooperative के बीच में डिफरेंस क्या है और इस डिफरेंसेस के बावजूद Amul कैसे इतनी ऊपर निकल के आती है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर सबसे सिंपल बात की बात करें तो cooperative बेसिकली एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन होता है जो कि ओन एंड ऑपरेटेड होता है ग्रुप्स ऑफ farmers या एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसर्स के द्वारा, या फिर किसी डेयरी इंडस्ट्री या कोई भी आप कह सकते हो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है वहां के कई सारे छोटे छोटे मेंबर्स के द्वारा। इसके अंदर मार्केटिंग, फाइनेंसिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, ये सारी की सारी चीजें ये मेंबर्स जो है वो मिलजुल कर करते हैं। और जनरली एग्रो cooperatives इसलिए फॉर्म किए जाते हैं ताकि किसी एरिया के अंदर जो भी किसी भी प्रकार के किसान हो, चाहे वो पर्टिकुलर खेती लेने वाले हो, कोई पर्टिकुलर चीज प्रोड्यूस करने वाले हो, वो अपने बार्गेनिंग पावर बढ़ा पाए जब भी बात आए सेलिंग की, चीजें खरीदने की, क्योंकि वो एज अ ग्रुप काम करते हैं, एज एन इंडिविजुअल नहीं, जिसकी वजह से उनको बहुत फायदा मिलता है। और Amul भी एक इसी तरीके की cooperative है जो कि लाखों farmers को जोड़कर बनी है और कोई एक सिंगल ओनर इसका नहीं है। जबकि जो प्राइवेट कंपनी होती है वो ओन्ड होती है सिंगल इंडिविजुअल्स या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स के द्वारा, या फिर शेयर मार्केट के अंदर पब्लिकली कुछ हिस्सा होता है, कुछ रिटेल्ड होता है, यानी अलग अलग जो है आप कह सकते हो डिस्टिंक्ट ओनर्स होते हैं जिनको शेयर होल्डर्स बोला जाता है। और ये जो कंपनीज होती है ये गवर्न हो जाती है इंडियन कंपनीज एक्ट के अंतर्गत भारत में, जबकि cooperative इसके अंतर्गत नहीं आती। और Amul भी इसी तरीके के cooperative है जहां पर ये कई सारे किसानों के द्वारा दूध और कुछ दूसरे प्रोड्यूसर्स को कलेक्ट करते हैं, इसको प्रोसेस करते हैं। यहाँ पर एक फेयर इलेक्शन सिस्टम होता है उनके कमेटी मेंबर्स को सिलेक्ट करने के लिए। जो डिसीजंस होते हैं वो बड़े पैमाने पर जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लोग हैं उनके द्वारा लिए जाते हैं। प्राइवेट कंपनी के अंदर जो डिसीजंस होते हैं वो होते हैं प्योरली शेयर होल्डर गेन के लिए ड्रिवन, यानी प्रॉफिट बेस्ड डिसीजंस होते हैं। कभी कभी वो एथिकल हो नहीं पाते, कई बार मार्केट ट्रेंड्स के हिसाब से डिसीजन लिए जाते हैं। लेकिन Amul या दूसरी cooperatives में ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर एक एक इंडिविजुअल लेवल पे चीजें जुड़ी हुई है, तो डिसीजन जो है वो मॉरली जो लोग सही समझते हैं उस हिसाब से लिए जाते हैं। कई बार जो अलग अलग ये ग्रुप्स होते हैं, ये एक सोशल responsibility रखते हैं, म्यूचुअल कॉर्पोरेशन यहाँ पे होता है, जिसकी वजह से डिसीजन मेकिंग यहाँ पर प्योरली प्रॉफिट ड्रिवन नहीं होता, कई चीज़ें अलग पड़ती है। और वो चीज़ अब हम समझते हैं कि कॉर्पोरेटिव के अंदर क्या क्या चीज़ें अलग होती है किसी प्राइवेट कंपनी से। पहली बात, जो गवर्नेंस होता है कॉर्पोरेटिव्स का वो होता है डेमोक्रेटिक, जहां पर हर मेंबर का अपना इक्वल से होता है किसी भी decision-making process के अंदर। यहाँ पर मेंबरशिप जो होती है वो वॉलेंट्री होती है, कोई भी किसान चाहे तब इसे ज्वाइन या छोड़ सकता है। यहाँ पर चाहे उनकी मार्केटिंग हो, सर्विसेज हो, उनसे वो अग्री करता हो ना करता हो, उसके हिसाब से रिएक्ट कर सकता है। तीसरी होती है कलेक्टिव ownership. एग्रो कंपनीज के जैसे मैंने कहा कोई एक मेंबर दो मेंबर नहीं होते, ये जो है कई मेंबर्स के द्वारा ओन किए जाते हैं और जो प्रॉफिट आता है वो अकॉर्डिंगली शेयर भी किया जाता है, और फिर वो प्रॉफिट हो या लॉस, दोनों चीज़ें यहाँ पे शेयर होती है। अगली है सोशल responsibility. जनरली जो एग्रो cooperatives होते हैं ये सोशली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ पैसों को ड्रिवन नहीं होते, लेकिन जो ओवरऑल उनकी cooperative के अंदर मेंबर्स है, उनकी लोकल कम्युनिटी है, इनको बेहतर करने के लिए काम करते हैं। चाहे फिर वो फार्मिंग प्रैक्टिसेस में इंप्रूवमेंट लाना हो, कम्युनल मशीन्स खरीदना हो, क्वालिटी ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को बढ़ाने के लिए काम करना हो, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ाना हो, यहाँ पे मेंबर्स के लिए अलग अलग स्कीम्स के जरिए चाहे उनके बच्चों की एजुकेशन हो, हेल्थ हो, इन चीज़ों के अंदर ध्यान देना हो, ये चीज़ें cooperatives में होती है। अगला फैक्टर है म्यूचुअल कॉपरेशन का। यहाँ पर जब तक पूरे के पूरे ग्रुप का अच्छे से बेनिफिट ना हो तब तक सोल इंडिविजुअल के profits के ऊपर बेस्ड डिसीजंस नहीं लिए जाते। Amul में भी यही होता है। अगला है इकोनॉमिक एफिशिएंसी। एग्रो cooperatives के अंदर ज्यादा इकोनॉमिक एफिशिएंसी इसलिए होती है क्योंकि ये जनरली कॉस्ट रिड्यूस करने में बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि जो किसान होते हैं वो बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स की तरह काम नहीं करते। यहाँ पर बार्गेनिंग पावर इतने नंबर ऑफ मेंबर्स होने की वजह से भी ज्यादा होती है, जिसके बारे में मैंने पहले बात। अगला है एजुकेशन एंड ट्रेनिंग। प्राइवेट के अंदर जो आपके क्लाइंट्स वगैरह होते हैं उनको एजुकेशन ट्रेनिंग का काम हम नहीं करते, लेकिन जब cooperative की बात आती है तब जो मेंबर्स होते हैं cooperative के, उनके नॉलेज को बढ़ाने के लिए, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रमोट करने के लिए, नई फार्मिंग प्रैक्टिसेस सिखाने के लिए अलग अलग स्टेप्स लेती है cooperative इनको चीज़ें सही करने के लिए। जबकि आप अगर ऑब्जर्व करें तो private companies में इनमें से कई चीज़ें फॉलो नहीं होती। इन चीज़ों के बावजूद Amul जैसा cooperative आज इतने अच्छे से काम कर रहा है कि वो दुनिया के टॉप टेन डेयरी मैन्युफैक्चरर्स में से तो है ही, और एशिया का बिगेस्ट भी है। और साथ साथ इतने डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो इनका आज बन गया है कि ये बड़े बड़े private companies को भी टक्कर दे सकती है, चाहे ये on a basic level group of किसानों के द्वारा क्यों ना बनी हो, जो कि अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है और example है कैसे कई दूसरे cooperative स्केल अप कर सकते हैं उसके लिए। और ये वीडियो में बेसिकली हमने जाना कि cooperatives कैसे काम करते हैं। उम्मीद है अच्छी लगी होगी। मिलेंगे अगले वीडियो में।